हेलो फ्रेंड्स ट्यूले स्टिप्स फोर यू में आपका स्वागत हैं कैसे हैं आप आई होप अच्छे होंगे और अपने अपने गार्णिंग के कामों में खोब अच्छे से बीजी होंगे फ्रेंड्स आज आपके लिए मैं बहुत ही उप्योगी सा वीडियो लेकर की आई हूँ हमारे घर पे अकसर ओयल में या वाटर में या अन्यकिनी चीजों में ये बॉटल्स आती रहती हैं और हम इनको इदर उदर फ्रेंकने की जुगार में लगे रहते हैं पॉलिशन तो अपको छोटी मोटी गार्डनिंग के कामों का शोक है तो आप बहुत ही इजी ली इनमें प्लांटेशन कर सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर्स वाले पोद्य आप इनमें लगा सकते हैं मैंने पहले भी आपके काफी वीडियो अपलोड किये हैं प्लास्टिक प्लांटर में इनको हैं कि जिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा यह प्लांटर अपने को मिलेगा लेकिन यह पाने के लिए हमें थोड़ी सी इसमें ट्रिक लगानी पड़ेगी तो आप एंड तक यह वीडियो देखिए गा किस तरीके से इसमें अपने को वाटरिंग करनी है किस किसी भी साइज की बोटल ले सकते हैं इसका कवर उपर से खोल देंगे उसके बाद में नेक्स आपको काम करना है किचन में जाना है और कोई भी गरम रोड या नाइफ की हेल्प से इस पे होल्स बनाने होते हैं अपने को जैसे कि मैंने इस बोटल में बनाया है आप देख सक जो हैंग होने वाला सा प्लंट हो उसका चूज करना है वो इसमें काफी बीटिफुल लगेगा और जिसके ब्रांच आसाणी से लग जाए यानि कि जो कटिंग से जो प्लंट असानी से ग्रो हो जाए है और हैंगिं के रूप में हम उसे यूज कर सकते हैं प्लांट लेना है तो मेरे नजर में सबसे बेस्ट प्लांट है यह नाइनो क्लोक यानि कि मॉस रोड जिसको कि हम पॉर्चुला का कहते हैं बहुत इजिली ग्रो हो जाता है और इसके बहुत आपको अलग-अलग कलर्स मिल जाएंगे जैसे कि मैंने इसमें ये लो और रेड का कॉम्बिनेशन लिया है अगर आपके पास घर में कलर्स बचे हुए है तो आप इनवे कलर कर सकते है मेरे पास ये लो रेड कुछ कलर बचा वा था और ये देखिए मेरे बेटे Pokemon किया है और बहुत ही बहुत चोटा सा बच्चा है लेकिन उसको भी काफी शोक हो गया है मेरे साथ रहते रहते तो अभी-कभी वह बोलता है कि मैं करूँ तो मैं उसको मना नहीं करती है वह अपनी कलाकारी इनमें लगा देता तो इस पे कलर उसी ने किया है नेक्स्ट आपको जो काम करना है वो है आपको लेनी है पोटिंग सोईल बहुत पोरस सी सॉफ्ट सी तो उसमें आप लेंगे 40% गार्डन सोईल 30% उसमें लेंगे आप सेंट और 30% आप कोई भी उसमें अच्छी सी खाद मैंने इसमें गोबर की खाद ली है डीकंपोज हुई कि आपको कोई भी खाद लेने नहीं है वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट या गोबर की खाद अच्छे से आपको उसको मिक्स करना है ड्राइफ फ्रेज में उसको रखना है और इसके अंदर कीप की हेल्प से बढ़ना है लेकिन उससे पहले आपको लगानी है इसमें कटिंग आपके पास जैसी भी कटिंग्स हो वह आप लीजिए और इनमें इतनी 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 आप इनको अंदर की तरफ दबा दीजिए अंदर की तरफ छोड़ दीजिए उसमें पूरे जितने भी होल बनाए आपने उनमें बोटल की साइज के कोडिंग आप देख लीजिएगा कि कि इतना आपको इसमें गेर छोड़ना है कि पूरी फुल भर जाए इसमें आपको कटिंग लगाने के बाद में आपको ऊपर एक फनल या कीप लखना उसमें से उसको पोटिंग सोईल को अंदर डालना होता है तब तक यह क्या है कि पहले यह लगे रहेंगे तो अपन पोटिं पानी देंगे तो यह थोड़ा सा यहां कि इन होल्स में से निकल जाएगा नीचे तक पानी नहीं पहुंचेगा यह प्रोब्लम मेरे साथ भी एक दो दिन तक मैं परिशान हो यह मेरे समझ में नहीं है फिर मैंने लगाया एक जुगार इस तरह की कोई बकेट ली मैंने और उसको देखिए मैं बताती हूं आपको करने का तरीका इसमें यह बकेट मैंने रख दी यह बकेट को भर दिया पानी से अभी में पानी नहीं लगाऊंगी ने क्योंकि मेरे फ्लोवर्स खिलेवे हैं यह काम आपको शाम को करना है या मोर्निंग में जब इसमें फ्लोवर्स म तो आप इसमें डेली वाटनिंग को तरीके से पानी भरेंगे और इसमें रख देंगे शाम को या सुबह दोपर में यह करेंगे कि दोपर में इसका अब ग्लूमिंग का टाइम होता है तो अपने फ्लॉवर्स खराब हो जाते हैं तो इस तरीके से आप इसको दस मिने चोड़के और फिर दूसरी साइड में आप इसको रख सकते हैं और आपका ये गुलदस्ता त्यारा सा हमिशा के लिए आपके पास रहेगा समर सीजन में सकतियां रहेगी और नेक्स सीजन में आप इसको फिर से ग्रू कर सकते हूं तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको आइडिया ये और आप इसको हैं कर सकते हो किसे फ्री जगह पे आपको हैं करना है और ये आराम से आपके गेट के पास में रूम की खिड़की के पास में बहुत वहाँ प्यारी लगेगी अगर आप लाइन से इनको जमाएंगे तो बहुत प्यारा सा फ्लॉर पॉर्ट बन करके आपका तयार हो जाएगा तो फ्रेंट्स कैसा लगा आपको यह बोटल प्लांटर अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा शेर कीज अगर आपको शेडी प्लेस में रखोगे तो इसमें फ्लॉरिंग कम होगी नेक्स्ट जो बात थी वह एक इसमें हम खाद पानी सिर्फ एक बार ही दे सकते हैं ड्राइ उसके बाद में अगर आपको लगता है कि फ्लॉरिंग कम हो रही है या इसमें पोर्टिंग सोईल हमने अच्छा नहीं डाला है इसमें खाद की जरुतता आप इसको लिक्विट फॉर्म में खाद ऊपर से दे सकते हैं या फिर बकेट में आप गोबर की जो खाद होती है लिक्विट फेज में वह इसमें डालिए पानी से भरिए और इसको दस मिल्ट पर छोड़ दीजिए आराम से इसमें खाद लग जाएगी तो फ्रेंड्स यही थी इस प्लांट को इस प्लांटर को सुन्दर बनाने की टेक्निक अगर आप अच्छा लगता है तो इसको जरूर प्रयोग कीजिएगा थैंक्यू फॉर वोचिंग